इस कहानी में हम देखेंगे कैसे एक बंदा अपनी हवस मिटाने के लिए लड़की के साथ घपाघप करके पूरी फैमिली को बर्बाद कर देता है। कहानी की शुरुआत होती है नाइनटीन नाइंटी टू लंदन से। पॉल रेमंड अपनी ग्रैंड डॉटर के साथ कार में जा रहा होता है। फिर वो अपने ग्रैंडफादर से पूछती है उसके पास इतनी सारी प्रॉपर्टी है, आखिर वो इस प्रॉपर्टी का क्या करेगा। पॉल उससे कहता है उसने ये प्रॉपर्टी उसकी मम्मी और उसके लिए बनाई है। एक्चुअल में वो अभी अभी अपनी बेटी डेबी के फ्यूनरल से आ रहा होता है जिसकी मौत ड्रग्स के ओवरडोज की वजह से हो गई थी। फिर वो अपने घर पर पहुंचता है। रिपोर्टर्स उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं और डेबी की मौत का रीजन पूछने लगते हैं। पॉल कहता है मेरी बेटी के पास इतनी सारी प्रॉपर्टी थी, वो जो चाहे वो कर सकती थी, लेकिन मुझे नहीं पता उसने सुसाइड क्यों किया। इसके बाद वो अंदर आकर एक वीडियो टेप देखने लगता है। कहानी फ्लैशबैक में जाती है। ये टाइम होता है नाइनटीन फिफ्टी का, जहाँ पर पॉल शोज ऑर्गेनाइज करता है और यहाँ पर वो नेकेड लड़कियों का यूज करता है जिससे उसका शो हाउसफुल जाए। तभी एक शो होने के टाइम शेर एक लड़की पर हमला कर देता है। इसके बाद उस लड़की की जगह पॉल की वाइफ जेन को लेनी पड़ती है। इसके बाद हम देखते हैं न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल छपने के बाद वो उस न्यूज एजेंसी पर केस कर देते हैं क्योंकि उस आर्टिकल में लिखा था जेन शो के टाइम बिल्कुल नेकेड थी। फिर जेन कोर्ट में गवाही देती है उसने स्किन कलर के अंडरगारमेंट्स पहने हुए थे, लेकिन इसके बाद भी पॉल केस हार जाता है, बट इसकी वजह से उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ गई थी। इसके बाद पॉल स्ट्रीट क्लब ओपन करता है। इसमें भी वो सक्सेसफुल था क्योंकि लड़कियों को देखने के लिए बहुत सारे लोग वहां पर आते थे, जिसकी वजह से उसने बहुत सारा पैसा कमाया और साथ ही साथ उस पर आरोप भी लगते थे कि वो अपने क्लब में नेकेड लड़कियों की नुमाइश करता है। इसके बाद हम देखते हैं पॉल की एक बेटी और दो बेटे थे, लेकिन वो अपनी बेटी के साथ ज्यादा क्लोज था। पॉल की बेटी डेबी उससे पूछती है इन सभी प्रॉपर्टीज का वो क्या करेगा। पॉल उसे बताता है एक दिन तुम इन सभी प्रॉपर्टीज की मालकिन बनोगी। फिर वो एक बेकरी स्टोर में जाकर कुछ पेस्ट्रीज खरीदते हैं। इसके बाद वो थिएटर शुरू करता है जहां पर वो एक एक्ट्रेस एना से मिलता है जो बहुत ही खूबसूरत होती है और ऑडिशन लेते टाइम पॉल को उस पर क्रश हो जाता है। फिर उन दोनों का अफेयर शुरू हो जाता है। उसके थिएटर के प्ले को हमेशा मीडिया से बैड प्रमोशन मिलता था, लेकिन पॉल को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर पॉल एना के साथ डेट पर जाता है जहां पर वो अपने फर्स्ट किस के बारे में उसे बताती है और यहां पर ये दोनों भी किस कर लेते हैं। रात में जब वो घर पर जाता है तब जेन समझ जाती है पॉल किसी लड़की के साथ था, लेकिन उसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता जब तक पॉल उसके साथ है। लेकिन पॉल और एना काफी क्लोज आ जाते हैं। फिर फाइनली पॉल अपनी फैमिली को छोड़कर एना के पास चला जाता है। इसके बाद जेन थिएटर आकर एना को पॉल से दूर रहने के लिए कहती है। वो उसे बताती है पॉल उससे पहले भी काफी सारी लड़कियों के साथ एंजॉय कर चुका है, तुम में कोई खास बात नहीं है, वो हमेशा के लिए तुम्हारे साथ नहीं रहेगा। लेकिन एना पॉल को नहीं छोड़ती। इसके बाद हम देखते हैं जेन पॉल और एना का पीछा कर रही होती है। एना उसे देख लेती है। फिर पॉल जेन के पास जाकर उसे बात करता है। जेन उसे घर वापस चलने के लिए कहती है, लेकिन वो उसे मना कर देता है। तभी जेन पॉल को धमकी देकर वहां से चली जाती है। इसके अगले सीन में हम देखते हैं पॉल और जेन का डिवोर्स हो चुका है और जेन को एलिमनी में काफी सारी प्रॉपर्टी मिली है। फिर पॉल एना के साथ एक बड़े से फ्लैट में रहने लगता है। उस फ्लैट की छत भी खुलती थी। ये फ्लैट एना को बहुत पसंद आता है। अगले सीन में हम पॉल को टॉमी के साथ देखते हैं जो मैगजीन का ऑनर होता है। टॉमी पॉल को साथ में काम करने के लिए कहता है। पॉल मान जाता है और मैगजीन के ब्रांड को खरीद लेता है। एना को उस मैगजीन की कवर गर्ल बनाया जाता है।
मैगजीन के साथ साथ एना भी बहुत सक्सेसफुल हो जाती है। फिर ये दोनों अपनी सक्सेसफुल लाइफ को बहुत एंजॉय करने लगते हैं। दूसरी तरफ डेबी को ड्रग्स लेने की वजह से स्कूल से एक्सपेल कर दिया जाता है। फिर वो अपने सिंगिंग पर ध्यान देने लगती है और अपने सॉन्ग को प्रमोट करने के लिए पॉल से बात करती है। वो उसके लिए टॉपलेस होने के लिए भी तैयार थी, लेकिन पॉल मना कर देता है क्योंकि वो उसकी बेटी होती है। एना को ये डबल स्टैंडर्ड देखकर अच्छा नहीं लगता। डेबी फिर अपने एल्बम की तैयारी करने लगती है। इसके बाद पॉल रिपोर्टर्स को बता देता है कि वो अपनी बेटी को लॉन्च करने जा रहा है। ये पॉल का सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट होने वाला था, लेकिन फिर भी डेबी का ये शो फ्लॉप हो जाता है। दूसरी तरफ एना के शोज हाउसफुल जा रहे थे। पॉल को फिर समझ में आ जाता है उसे अपने थिएटर पर ध्यान देना चाहिए, ना कि अपनी बेटी पर। इसके बाद हम देखते हैं एना की सक्सेस पार्टी में डेबी भी आती है और वो अपने शोज के फ्लॉप होने की वजह से अपसेट होती है। फिर टॉमी उसे चिल करने के लिए ड्रग्स देता है। इसके अगले दिन डेबी पॉल के पास आती है। पॉल उससे कहता है अब वो उसकी एल्बम पर पैसे नहीं लगाने वाला क्योंकि उसे बहुत नुकसान हो रहा है, जिसे सुनने के बाद डेबी रोने लगती है। उसे लगता है उसके अंदर कोई भी टैलेंट नहीं है। फिर वो टॉमी के पास आती है और उसे ड्रग्स मांगती है। टॉमी का फ्रेंड माइकल टॉमी से कहता है तुम्हें उसे ड्रग्स नहीं देना चाहिए, वो अभी बच्ची है, लेकिन टॉमी कहता है अब वो बड़ी हो चुकी है। इसके बाद हम देखते हैं पॉल एना के साथ साथ बाकी लड़कियों के साथ भी इंजॉय करने लगा था और डेबी पॉल के सामने ड्रग्स लेने लगी थी। एना अब इस लाइफ से बोर हो चुकी थी, इसलिए वो पॉल से कहती है वो अब नॉर्मल लाइफ जीना चाहती है और उसे छोड़कर जाने की बात करती है। पॉल उससे पूछता है आखिर तुम्हें किस बात से परेशानी है, तुम बता सकती हो। एना पॉल से कहती है वो ऐसा ही जीता आया है और हमेशा ऐसा ही जीता रहेगा। अब एना को उसके लाइफ स्टाइल से नफरत होने लगी थी। एना के जाने के बाद पॉल डिप्रेशन में आ जाता है और डेबी उसे चिल करने के लिए बाहर लेकर जाती है। अब दोनों काफ़ी इंजॉय करते हैं। फिर पॉल मीडिया से मैगजीन को फिर से रिलॉन्च करने की बात करता है और वो मीडिया से झूठ बोलता है कि उसने एना को फायर कर दिया है। फिर मैगजीन में किसी और मॉडल को लिया जाता है। इस, इसके बाद एक रात पॉल को कॉल आता है, डेबी ने ड्रग्स का ओवरडोज ले लिया है और वो हॉस्पिटल में एडमिट है। पॉल हॉस्पिटल आता है और वो जोनाथन से मिलता है। उसने ही डेबी को हॉस्पिटल में एडमिट किया था। जोनाथन एक पोएट होता है और एड्स के लिए जिंगल्स लिखता है। तभी डेबी बताती है उसने डेबी के लिए एक सॉन्ग्स लिखने का वादा किया है। इसके बाद हम देखते हैं डेबी जोनाथन के साथ रिलेशनशिप में आ जाती है और फिर से अपने सिंगिंग कैरियर में लग जाती है। इसमें जोनाथन उसकी हेल्प करता है। दूसरी तरफ एना एक नॉर्मल थिएटर में एक्टिंग करने लगती है, लेकिन वो अभी भी पॉल के कॉन्टैक्ट में थी। इसके बाद हम पॉल को अपनी एक्स वाइफ और पूरी फैमिली के साथ डिनर करता हुआ देखते हैं। कुछ टाइम के बाद जोनाथन और डेबी की शादी हो जाती है और वहां पर पॉल एना के साथ डांस करता है और उसे फिर से वापस आने के लिए कहता है, लेकिन वो उसे मना कर देती है। इसके बाद वो अपनी एक्स वाइफ जेन के पास आकर उससे फ्लर्ट करने लगता है। जेन उससे मैगजीन की मॉडल बनने के बारे में बात करती है। पॉल इस बात के लिए रेडी हो जाता है। तभी जेन का फोटोशूट होता है। पॉल को लगता है जेन ये सब उसे जलाने के लिए कर रही है। इसके बाद हम देखते हैं पॉल और टॉमी में झगड़ा हो जाता है क्योंकि वो स्ट्रीट कप के लिए ऑडिशन देने वाली लड़कियों के लिए गंदे कमेंट करता है। फिर पॉल टॉमी को फायर कर देता है। टॉमी उसकी बेटी डेबी के लिए भी बुरा बोलता है कि वो साइको है। इसके बाद हम देखते हैं डेबी की डिलीवरी हो रही थी और वो ड्रग्स मांगती है। नर्स के जाने के बाद पॉल उसे ड्रग्स दे देता है। डेबी एक बेटी को जन्म देती है जिसका नाम पॉल फॉन्ट रखता है। कुछ टाइम के बाद डेबी को ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है और पॉल उसका इलाज कराता है। ठीक होने के बाद डेबी इंटरव्यू देती है और इसके बाद वो अपने ब्रेस्ट के साइज के बारे में बातें करने लगती है। इंटरव्यू के बाद पॉल डेबी से साथ में डिनर करने की बात करता है, लेकिन डेबी मना कर देती है क्योंकि उसे अपने फ्रेंड के साथ एंजॉय करना था। तभी पॉल को पता चलता है डेबी की ड्रग्स के ओवरडोज की वजह से मौत हो गई है। फिर डेबी के फ्यूनरल में हम डेबी की दोनों बेटियों को देखते हैं। इसके बाद जेन पॉल से कहती है वो अपनी ग्रैंड डॉटर को अपने साथ लेकर जाना चाहती है। वो नहीं चाहती पॉल डेबी की तरह उसके बच्चों की भी जिंदगी बर्बाद कर दे। पॉल वहां से जेन को जाने के लिए कहता है। इसके बाद वो अपनी ग्रैंड डॉटर को घर लेकर आ रहा होता है। तभी रास्ते में वो उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में पूछती है, जैसे कभी डेबी ने उससे पूछा था। इसके बाद वो उसी बेकरी में उसे लेकर जाता है जहां डेबी गई थी। फिर दोनों बेटियों के बड़े होने के बाद पॉल सारी प्रॉपर्टी उनके नाम कर देता है। इसके बाद ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। I hope आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।